वेलकम फ्रेंस, आज हम आलू का हलवा बनाएंगे, इसके लिए हमने तीन बड़े आलू को बोईल कर लिये हैं, इन्हें ठंडा होने के बाद हम ग्रेट कर लेंगे, सारे आलू को हमने ऐसे ही ग्रेट कर लेना है, यह हमने सारे आलू ग्रेट कर लिये हैं, इसके बाद हम एक क सूजी को हमें बूंध लेना है अगर व्रत के लिए बना रहे हैं तो आप सूजी को कलर चेंज हो जाए तो हम इसके अंदर मेश की हुए आलू डालेंगे यह हमारी सूजी भून चुकी है अब इसके अंदर हम आलू एड़ करेंगे गेश के हम आच मीडियम ही रखेंगे और आलू को कम से कम 10 मिन तक अच्छे से भूनते रहेंगे आलू की यह सिंपल रेसिपी है आप एक बार इसे ट्राइ करके जरूर कियेगा फ्रेंज अगर आपको मेरी रेसिपी अगर पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक कमेंट और सस्क्राइब जरूर कीजेगा आलू को हम अच्छे से मेश करते हुए गुटलिया फोड़ते हुए मिक्स करते रहेंगे आलू को हम लगवग 10 मिर तक दीरे दीरे ऐसे ही सेखते रहेंगे मीडियम फ्लेम पे और हमारे आलू में से जब तक गी बाहर ना आ जाए जब तक हम इसे सेखते रहेंगे और जब ये शिक जाये तो उसके बाद हम एक कटोरी दूद एड़ करेंगे इसे थोड़ा-थोड़ा करके एड़ करना है और अच्छे से मिक्स करते रहेंगे हमें दूद टालते समय हमने गेस बंद कर दिया था एक मिट बाद हमने गेस को वापस चालू कर लिया है और आलू के हल्वे को हम बराबर चलाते रहेंगे इसी तरीके से जब तक ये वापस से गी वहार ना निकाल दे और ये हमारा आलू का हल्वा अच्छे से सिख चुका है और कड़ाई की चिपकना भी बंद हो चुका है अब इसके अंदर हम एक कटोरी सुगरेड करेंगे सुगरेड करने के बाद हम फिर से पाँच मिंट तक इसे से शेपते रहेंगे इसी तरीके से अच्छे से सुगर को मिक्स करते रहेंगे जैसे हमने सुगर को डाला हमारा आलू का अल्वा और भी अच्छे से मुलाइम हो चुका है ये देखें बिल्कुल ये दानेदार और मुलाइम हो चुका है अब इसके बाद हम इसे पांच मिन्क पोड ऐसे ही चलाते रहेंगे और फिर से घी जब निकल जाए तो हम गेस की फ्लेम बंद कर देंगे यह हमारा आलू का हलुआ में से घी बाहर निकल चुका है हम गेस की फ्लेम को बंद कर दिये हैं आलू के हलुवे को हम लेट में सरू कर लेंगे इसके बाद हम ड्राइफ रूट एड़ करेंगे आप बताईए आपको आलू का हलुवा कैसा लगा अगर आपको आलू की सिंपल रेसिपी पसंद आई हो तो आप कमेंट में जरूर बताई